हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं PRAJANA capsule, PRAJANA HS capsule. इसमें दिखे आपको दिखा हुआ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, पशुओं को मद में लाने के लिए, यानी pashuo ko Hit me lane के लिए यह हम PRAJANA HS Capsule का यूज अपने पशु में कराते हैं। गाय भैंस भेड़ बकरियों सभी जानवर को हिट में लाने के लिए। तो दोस्तों होता क्या है, कभी-कभी आप अपने पशु की डीवॉर्मिंग करवा देते हो हर तीन महीने पे, उसके साथ-साथ मिनरल पाउडर या मिनरल कैप्सूल, मिनरल टैबलेट आप खिला देते हो। सब कुछ करने के बाद भी आपकी पशु हिट में नहीं आती है। ऐसा बहुत ही रेयर कंडीशन में होता है। तो दोस्तों उसी के लिए हम लेकर आ चुके हैं PRAJANA capsule. दोस्तों, दोस्तों इसमें टोटल बारह PRAJANA capsule आपको दिखाई देंगे। आप देख सकते हो छह PRAJANA capsule हमने निकाल लिए हैं, छह हमने और निकाल लिए हैं। टोटल बारह कैप्सूल यहाँ पे है PRAJANA HS capsule. इस कैप्सूल को अगर हम देते हैं अपने गाय भैंस भेड़ बकरियों को तो वह हिट में आ जाएंगी। तो इसका यूज कैसे कराएंगे दोस्तों, छः कैप्सूल की एम आर पी साठ रुपीज़, बारह कैप्सूल की एम आर पी है एक सौ बीस रुपये। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं एक सौ बीस रुपये इसकी एम आर पी है। उसके साथ साथ दोस्तों होता क्या है, आपने यह भी देखा होगा तीन साल चार साल की हमारी पशु हो जाती है, बकरियां डेढ़ साल दो साल की हो जाती हैं, भेड़ भी दो तीन साल की हो जाती है, लेकिन हिट में ही नहीं आती हैं। या फिर ऐसा भी होता है कभी-कभी हमारे पशु ब्याह जाती हैं, ब्याने के बाद हिट में आ तो आती है, लेकिन हम एक दो बार छोड़ देते हैं, गैप करवा देते हैं, उनको क्रॉस नहीं करवाते हैं। उसके बाद हमारी पशु हिट में ही नहीं आती है। छः महीने सात महीने आठ महीने एक एक साल हो जाते हैं ब्याई हुई, लेकिन हिट में ही नहीं आती है। तो उस कंडीशन में भी आप इस PRAJANA HS capsule का यूज करवाइएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। काऊ एंड बुफालो में आपको तीन कैप्सूल और सीप और गोट में दो कैप्सूल, यानी गाय भैंस में आपको तीन कैप्सूल डेली चार दिन तक लगातार आपको देना है, टोटल बारह कैप्सूल देना है। और बकरियों में आपको डेली दो कैप्सूल देना है, छः दिन तक लगातार देना है, छोटे जानवरों में जैसे भेड़ बकरियों में। लेकिन गाय भैंस में हम तीन कैप्सूल देंगे चार दिन तक लगातार, हमारी पशु इक्कीस दिन के अंदर आसानी से हिट में आ जाती है। और कभी-कभी दो से तीन दिन में ही आपकी पशु हिट में आ जाएगी, लेकिन उस टाइम आप पशु की एआई नहीं करा सकते हैं। जब आपकी पशु समय से इक्कीस दिन में हिट में आए तभी आप पशु की एआई कराएं, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।